Hello learners, welcome to management classes with Pallavi. जैसे कि हम लोग जानते हैं कि इस समय लॉकडाउन की कंडीशन चल रही है और जो स्टूडेंट्स हैं वो घर पे ही अपनी ऑनलाइन स्टडीज़ कर रहे हैं। उनके स्कूल की बिल्डिंग शट डाउन है, उनकी क्लासेस नहीं लग रही हैं because of कोविड-19 की सिचुएशन चल रही है। तो ऐसे टाइम पे CBSE के पास बहुत सारी क्वेरीज आ रही है from the parents, from the students, जिनका रिज़ल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है, जिनके कंप्लीट एग्जामिनेशंस नहीं हुए हैं, उनको बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है कि कब उनका रिज़ल्ट आएगा, वो पास होंगे नहीं होंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं माइंड में कि वो नेक्स्ट क्लास में प्रमोट होंगे नहीं होंगे। ठीक है, पेरेंट्स के माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं बच्चों को लेकर, बहुत ज़्यादा उनके करियर को लेकर टेंशन है। तो इसलिए CBSE ने अभी लेटेस्ट एक News पब्लिश करी है जिसमें एक good news है for class students of 9th and 11। जो बच्चे फेल हो गए हैं 9th 11th में या जिनका रिज़ल्ट अभी तक से नहीं आया है या जिनके अभी तक से एग्ज़ाम कंप्लीट नहीं हुए, उनको ये वन टाइम अपॉर्चुनिटी मिल रही है। ये ध्यान रखिएगा, ये वन टाइम अपॉर्चुनिटी है, मतलब सिर्फ अभी के लिए ही ये अपॉर्चुनिटी है, लॉकडाउन के लिए। उसके बाद ये अपॉर्चुनिटी नहीं दी जाएगी। तो उन बच्चों को ये अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि वो दोबारा अपने रीटेस्ट दे सकते हैं। ठीक है, तो ये एक बहुत ही good news है 9th और 11th class के बच्चों के लिए। प्लस ये तो CBSE already declare कर ही चुकी है कि जो स्टूडेंट्स 8th class तक के हैं उनको प्रमोट कर दिया जाएगा इंटरनल असेसमेंट के बीच में। और जो बोर्ड के एग्ज़ाम्स की अगर हम बात करें तो वो जो कोविड-19 की वजह से रुक गए थे वो 29 क्रूशियल सब्जेक्ट्स में दोबारा कंडक्ट होंगे फ्रॉम जुलाई 1 टू 15। तो बेसिकली ये जो News है ये 9th और 11th class के स्टूडेंट के लिए, CBSE board वालों के लिए है कि आप दोबारा रीटेस्ट दे सकते हैं। आप अपने स्कूल में दोबारा ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी तरीके से आप दोबारा अपने एग्ज़ाम्स में अपीयर हो सकते हैं। बस ये ध्यान रखिएगा, ये वन टाइम अपॉर्चुनिटी है। और यस, एक बात और मैं कहना चाहूँगी आप लोगों से लर्नर्स, अगर अभी तक से आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए अपने नेक्स्ट, सो that मेरी जो भी लेटेस्ट अपकमिंग वीडियो आएगी तो उसके लिए आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपको डिटेल नोट्स मिलते रहें अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड, प्लस लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें CBSE से रिलेटेड एंड वेरियस एग्जाम्स से रिलेटेड। ठीक है, तो जो भी बच्चे फेल हुए हैं 9th और 11th में, उनके लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन या इनोवेटिव टेस्ट स्कूल कंडक्ट करेंगे और उसके बेसिस पर उस बच्चे का प्रमोशन होगा।
Before holding such test, school will provide you sufficient time कि आप अपनी प्रिपरेशन कर सकें उस टेस्ट को प्रिपेयर करने के लिए।
तो ये बहुत ही अच्छी अपडेटेड News आई है CBSE वालों में।
CBSE वालों की तरफ से। प्लस ये जो डिफ़िकल्ट टाइम चल रहा है इसमें ये बोला गया है कि स्टूडेंट्स को, उनकी फैमिली को और स्कूल वालों को और गवर्नमेंट को एक साथ जॉइंट एफर्ट्स करने होंगे ताकि वो हम बच्चों को उस स्ट्रेस से, उनके एग्ज़ाम्स के स्ट्रेस से, उनकी पढ़ाई के फियर्स, उनके करियर के स्ट्रेस से निकाल सकें। ठीक है, तो that's all about today. And once again मैं आपसे कहूँगी कि अगर अभी तक से आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। Thank you so much.